RIMC राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज dehradun, जिसका एग्जाम 3 जून को होने वाला है, उसको लेके आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। हमें मैथ्स के पेपर को लेकर बड़ी टेंशन रहती है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैथ्स इतना RIMC के एग्जाम में? फर्स्टली जो बच्चे फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं या जो पेरेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, उनको बता दूं कि RIMC exam में जो रिटन एग्जाम होता है उसमें मैथ्स बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। क्यों मैथ्स रोल प्ले करता है, इसकी बात कर लेते हैं हम लोग। देखिए, टोटल मैथ्स जो होता है वो 200 मार्क्स का आता है। टोटल पेपर होता है 400 मार्क्स का। 400 नंबर में से 200 नंबर का 200 का अकेला मैथ्स है। यानी मैथ्स की वेटेज बात करें तो 50% रोल जो है वो मैथ्स प्ले करता है मेरिट को क्रिएट करने में। अब इसके अंदर नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं 30, 30 क्वेश्चन इसमें आते हैं और मिनट टाइम मिलता है 90 मिनट्स का। यानी हमें वन एंड हाफ आवर यानी 90 मिनट्स के अंदर 30 क्वेश्चंस बनाते हैं, बनाने होते हैं। इन 30 क्वेश्चन की स्ट्रेटजी क्या रहती है, दो सेक्शन में आता है, सेक्शन ए आता है और सेक्शन बी आता है। सेक्शन ए में छोटे क्वेश्चन आते हैं, 20 क्वेश्चन आते हैं, हर क्वेश्चन 5 मार्क्स का होता है। टोटल 100 मार्क्स का सेक्शन ए होता है, 20 questions 5 marks each. Section B 10 question 10 marks each, यानी 100 मार्क्स। टोटल पेपर हो गया 200 मार्क्स का। यानी मैथ्स का पेपर 200 मार्क्स का होता है, 30 क्वेश्चंस आते हैं, 20 20 क्वेश्चन छोटे होते हैं, 10 क्वेश्चन यानी 10 क्वेश्चन बड़े होते हैं। हर 20 क्वेश्चन 5 मार्क्स का होता है और टोटल 100 मार्क्स का सेक्शन ए और 100 मार्क्स की सेक्शन बी, क्योंकि 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के होते हैं। अब ये सारी बातें हमने बेसिक इंफॉर्मेशन, या जिन बच्चों ने तैयारी कर रखी है, जो बच्चे भी 3 जून को एग्जाम देने वाले हैं, उनको ये सारी बातें पहले से पता है। अब बात आती है कि पेपर के टाइम किन-किन बातों का ध्यान रखें कि हम पेपर को अच्छा परफॉर्म कर पाए। सबसे पहली चीज ये कि हमें हमारी तैयारी को अच्छे से करना है, वो आप कर रहे होंगे और तैयारी अच्छी है। देखिए यहाँ पे दो तरह के स्टूडेंट मिलते हैं, एक तो वो जिनकी तैयारी बहुत अच्छी है तो उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, और एक वो जिनकी तैयारी है ही नहीं तो उनको भी टेंशन लेके भी वैसे भी 2 दिन में कुछ नहीं होने वाला है, तो वो भी काम रहे और जो चीजें वो कर सकते हैं अपना बेस्ट करें। यहाँ कुछ टिप्स की बात करेंगे कि किन किन चीजों का ख्याल रखना है while doing the maths paper. चलिए बात करेंगे हम लोग how to attend maths paper. First of all हमें क्या ध्यान रखना है, बी कूल एंड कॉन्फिडेंट। हमें एकदम कॉन्फिडेंट रहना है, एकदम शांत रहना है, काम रहना है, बहुत जरूरी है। हमें पेपर के दिन अच्छे से रेस्ट करके जाना है। ऐसा नहीं है कि हम हड़बड़ाहट में जा रहे हैं, हमारे दिमाग के अंदर वो सारा कुछ चल रहा है जो हम लोगों ने नहीं पढ़ा या कहीं ना कहीं रिवीजन करना रह गया। मान लीजिए 10 चैप्टर से 9 चैप्टर का आपने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर लिया, एक चैप्टर का प्रिपरेशन नहीं कर पाए या रिवीजन नहीं कर पाए, तो उसकी टेंशन को साइड में रखिए।
कॉन्फिडेंट रहिए कि नाइन चैप्टर आपने कर रखे। सेकंड वन कि आप उस दिन पूरी तरह अच्छे से नींद लेके जाएं। नींद बहुत जरूरी है, वरना पेपर में आप अपने ब्रेन को अच्छे ढंग से यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि लास्ट दिन हम लोग फॉर्मूला रिवीजन कर लेंगे, लास्ट दिन हम लोग रात को तीन चार बजे तक पढ़ लेते हैं, बस एक दिन की तो बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक दिन कम सो जाऊंगा तो कुछ नहीं होगा। आपकी ब्रेन की एफिशिएंसी पे फर्क पड़ता है, आपका ब्रेन उस एफिशिएंसी से काम नहीं कर पाता, आपके ब्रेन में जो चीजें स्टोर है वो टाइमली वहां पे नहीं पहुंच पाती। तो जरूरी है कि ब्रेन को रेस्ट दीजिए। And second, please don't call your friends या किसी को भी कॉल नहीं करें उस दौरान, क्योंकि आप यह कॉल करते हैं और किसी भी बच्चे ने या किसी भी पेरेंट्स ने आपसे कुछ भी नेगेटिव बात कर दी या फिर कुछ ऐसी बातें आते जाती है सामने कि भाई तूने वो वाला टॉपिक रिवीजन किया क्या, वो बहुत इंपॉर्टेंट है यार, वो तो आने वाला है, और हमें सपोज वो टॉपिक ध्यान था लेकिन उसकी बात सुन करके हम वापस से टेंशन में आ गए कि हाँ यार फैक्टराइजेशन में मुझे दिक्कत है, हाँ यार ज्योमेट्री में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है, हाँ मुझे एल्जेब्रा के पोर्शन नहीं आता, हाँ यार बोट एंड स्ट्रीम तो मैंने किया ही नहीं, यार एलिगेशन टॉपिक क्या होता है मैंने सुना ही नहीं। तो ये सारी चीजें करने से बचे। जो रिवीजन करना है अभी रिवीजन कर लीजिए, जो पढ़ना है अभी पढ़ लीजिए, जो बचा हुआ है उसका कोई डाउट सेशन है तो डाउट सेशन लीजिए, जहां भी आप जुड़े हुए हैं कोचिंग में, ऑफलाइन ऑनलाइन जहां भी, वहां से कंप्लीट कर लीजिए। बट पेपर के पहले दिन एकदम काम रहिए और पेपर वाले दिन एकदम कूल रहना है और कॉन्फिडेंट रहना है, दैट्स मच इंपॉर्टेंट। ये चीज किसी भी बुक में नहीं लिखी हुई, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है। पहली प्रेफरेंस मैंने इसी को दिया है कि हाँ आपने को कूल रहना है, कॉन्फिडेंट रहना है, क्योंकि वो यदि आप रहते हो तो आपने जो पीछे छह महीने, साल भर या दो साल जितनी लंबी आपकी तैयारी है, उस तैयारी को, उस मैथ्स की तैयारी को 90 मिनट्स में रिप्रेजेंट करना है। यानी जितना इंपॉर्टेंट आपने डेढ़ दो साल, छह महीने, दो महीने प्रिपरेशन किया है, उसके इक्विवेलेंट है वो 90 मिनट्स। वो 90 मिनट्स में आप अपने आप को कैसा रख पाते हैं, आप कितना कॉन्फिडेंट रख पाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट चीज यही है बच्चों, और उसके लिए पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स को मैं जनरली नहीं बोलना चाहिए, बट बहुत सारे पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन इतनी हावी हो जाती है कि बच्चे को बोलते रहते हैं भाई तेरा तो ये लास्ट अटेम्प्ट है, तेरा तो सेकंड लास्ट अटेम्प्ट है, या तेरे मैंने बहुत सारा पैसा लगा दिया, बेटा इस बार करना ही करना है, इस बार पास होना होना चाहिए, देखो उनका बच्चा ये कर रहा है। Please don't say any kind of these things. आपका बच्चा यूनिक है, दुनिया में हर पर्सन जो भी इस अर्थ पे आया है उसके अंदर अलग यूनिकनेस है, तो वो दूसरे से जैसा नहीं हो सकता, वो जो दूसरे कर रहे हैं सेम जैसा डिटो नहीं कर सकता। हो सकता है आपका बच्चा अभी स्लो लर्नर है, हो सकता है बच्चा आपका इस बार अच्छे परफॉर्म ना कर पाए, इसका मतलब ये नहीं है कि वो बाकी बच्चों से कमजोर हो गया। हो सकता है उसके अंदर ऐसा कुछ हिडन टैलेंट है जो आज नहीं कल परसों या उसके बाद कभी रिलीज हो। सो प्लीज अपनी एक्सपेक्टेशंस मत थोपिए, बजाय उसके साथ खड़े होइए कि कोई गल नहीं यार, तू बढ़िया ढंग से पेपर दे, पेपर को अच्छे एंजॉय कर, मस्त जा, स्माइल कर जा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका रिजल्ट क्या रहता है। इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं, इस तरह का जो कंफर्ट जोन होता है, यदि पेरेंट्स एक बच्चे को अवेलेबल कराएं, अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन शी और he will perform well, वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं क्योंकि वो टेंशन फ्री होते हैं, उन पे टेंशन नहीं रहता। सबसे बड़ा रोल है पेरेंट्स का। उसके बाद हम जैसे टीचर्स का, जिस भी एकेडमी में, जिस भी ऑफलाइन जगह पढ़ रहे हैं, वो सब लोग भी उनको बहुत टेंशन फ्री करके भेजें ताकि वो रिलैक्स होके जाएं और अपनी, जो भी जो सीखा है उसको अच्छे ढंग से परफॉर्म कर पाए। तो नंबर वन टिप यही रहेगा मेरा। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज क्या है, take water after starting your paper. Water bottle साथ में रखें, पानी की एक बोतल यदि अलाउ करे वो सेंटर वाले तो साथ रखें, ये अलाउ ना करे तो पानी खूब सारा पी के जाएं, क्योंकि आपका अंदर यदि वाटर रहेगा तो आपका ब्रेन अच्छे ढंग से काम करता है। ये साइंटिफिक प्रूवन है। तो आप में ऐसा नहीं है कि डिहाइड्रेशन हो जाए, पानी की कमी और वहां पे आप बीच में जाके पानी पी के आए तो टाइम हमारे पास नहीं रहेगा। हमें वो 90 मिनट्स एकदम चिपक के बैठना है चेयर के साथ और बढ़िया ढंग से पढ़ना है। तो वाटर बॉटल अलाउ करते हैं तो पानी साथ में रखिए, बीच में पानी पीते रहिए, क्योंकि उससे आपका ब्रेन एक्टिव रहेगा। ये दो बातें मैंने वो बताई है जो बातें कहीं ना कहीं आपकी साइकोलॉजी, कहीं ना कहीं आपके अंदर के बॉडी स्ट्रक्चर को मतलब प्यूरिफाई करेगी और आपको अच्छे ढंग से पेपर को अटेंड करने में हेल्प करेगी। अगली बात क्या है, अब बात आती है कि जो हमारे वहां पे एक्ट शुरू होता है, ये एक्ट से बिफोर, ये पर्दे के पीछे की कहानी है जो हर एक को नहीं दिखती, आपको खुद से करना होता है। अब कहानी शुरू होती है कि read paper carefully and mind map. देखो बच्चों, रीड पेपर यानी 15 मिनट्स का टाइम मिलता है, 15 मिनट्स का टाइम मिलता है पेपर रीडिंग के लिए। अब ये 15 मिनट्स आपकी हेल्प भी कर सकती है और आपको स्ट्रेस में भी ला सकती है। कैसे हेल्प कर सकती है? ये 15 मिनट्स यदि आप नॉर्मली अपने आप के ऊपर इसका इफेक्ट नहीं आने दें, क्योंकि उसमें क्या है, इन 15 मिनट में आप 30 क्वेश्चन आराम से पढ़ पाएंगे, दो तीन बार पढ़ भी सकेंगे। कई बार ऐसा देखा है कि 30 क्वेश्चन में से सपोज मुझे 25, 26 आ रहे हैं, मुझे 4-5 क्वेश्चन जो मुझे नहीं आ रहे, या दो तीन ऐसे क्वेश्चन है जो टॉपिक मैंने पढ़ा था लेकिन यहां समझ नहीं आ रहा, तो हमारा ब्रेन क्या है कि लगातार उन दो तीन क्वेश्चन के बारे में सोचने लग जाता है। हम लोग वो नहीं सोच पाते कि हमें 27 आ रहा है, हमारा ब्रेन लगातार ये बोल रहा होता है हमें 3 नहीं आ रहे, 3 नहीं आ रहे, क्या करूं, वो क्वेश्चन छूट गया, उसके लिए क्या करूं, यहां देख लूं, टीचर से पूछ लूं, कैसे होगा, मैं भूल कैसे गया। इस तरह की थॉट प्रोसेस हमारे दिमाग में चलती है। तो हम जो, जो हमें पोर्शन आ रहा होता है वहां भी बढ़िया से परफॉर्म नहीं कर पाते और वो 3-4 क्वेश्चन तो फिर भूल जाओ, क्योंकि टाइम लिमिटेड है हमारे पास। जरूरी है कि जब पेपर पढ़ें तो उस दौरान इस बात को एक्सेप्ट करें कि भैया सारे क्वेश्चन आना जरूरी नहीं है, हो सकता है मुझे 4-5 या 7-10 क्वेश्चन एक बार नहीं आए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे एक बार क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ने के बाद मुझे माइंड मैप तैयार करना है। माइंड मैप का मीन्स कि मेरा क्वेश्चन पेपर करने का क्या स्ट्रेटजी रहने वाला है, मैं किस ढंग से पेपर को अटेंड करूंगा। सेक्शन ए पहले अटेंड करना है, सेक्शन बी पहले अटेंड करना है। इसका एक, एक पॉइंट और है जिसको मैं ले लूं साथ में, ताकि के, आ, दोनों चीजें साथ में चलती रहेगी। इसका एक पॉइंट साथ में और है, वो हम साथ में ले लेते हैं। देखो क्या है, Don't take the tension for the question series and section. Generally बच्चे इस टेंशन में रहते हैं, कई बार वो किसी वीडियो में सुन लेते हैं या किसी uh, से सुन लेते हैं कि यदि क्वेश्चन पेपर को सीक्वेंस में करें तो मार्क्स अच्छे मिलते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है, हाँ होता है तो मच बेटर है। यदि आपको सीक्वेंस वाइज क्वेश्चन आ रहे हैं तो बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि टीचर को बहुत अच्छा इंपैक्ट डालता है, आपको इंप्रेस करता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने डायरेक्ट पहले थर्टी बना दिया, फिर ट्वेंटी नाइन किया, फिर फर्स्ट कर दिया, फिर ट्वेंटी सेवन कर दिया, फिर सेवनटीन कर दिया, फिर थ्री कर दिया, तो जो टीचर चेक कर रहे हैं आपके नंबर काट लेगा, ऐसा नहीं होता। नंबर नहीं काटता वो, बस उनको थोड़ा सा काम ज्यादा करना पड़ता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ वहां पे हो सकता है टीचर आपकी कॉपी को थोड़ा डेप्थ में जाके चेक करे, थोड़ा सा फर्क पड़ता है, कोई एक आधे नंबर का ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये बात इस चीज का प्रेशर नहीं रखे। आपने पेपर को पढ़ा, आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपको नहीं आता, कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड से स्टार्ट कर दो। सेकंड नहीं आता, नाइन से स्टार्ट कर दो। किसी भी सीक्वेंस को फॉलो करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, इस चीज का प्रेशर तो मत लीजिए कम से कम। आता है करिए, मच बेटर है, पेपर अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा और सिस्टमेटिक ढंग से रहेगा, टीचर को चेक करने में आसानी होगी, तो आपको इजी हैंड से चेक कर सकता है। It may be possible, may be possible, जरूरी नहीं है। नंबर टू चीज, सेक्शन कौन सा स्टार्ट करना है, सेक्शन ए पहले करें, बी पहले करें। अकॉर्डिंग टू माई ओपिनियन हमें सेक्शन बी को पहले स्टार्ट करना चाहिए। मैं मानता हूं ऐसा क्यों, क्योंकि सेक्शन ए और सेक्शन बी दो सेक्शन इसके अंदर है। ए के अंदर हमारे पास ट्वेंटी क्वेश्चन है, बी के अंदर हमारे पास टेन क्वेश्चन है, ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन है। और यदि किसी क्वेश्चन में फाइव मार्क्स मुझे गेन करने हैं तो उस क्वेश्चन को उसी उतनी लेंथ में लिखना पड़ेगा। और सिमिलरली यदि किसी क्वेश्चन मुझे दस मार्क्स गेन करने हैं तो उसको उसी लेंथ में लिखना पड़ेगा, उसको पूरा एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा। यानी बोल सकता हूं ये बड़े क्वेश्चन से ज्यादा लिखना पड़ेगा, इसमें एक्सप्लेनेशन बड़ा होगा, क्वेश्चन बड़ा होगा, ये क्वेश्चन थोड़े एज कंपेरेटिव देन इनसे छोटे होंगे, इनमें थोड़ा कम लिखना पड़ेगा। तो यदि हम लोग सेक्शन बी के क्वेश्चन पहले बना लेते हैं तो क्या रहेगा कि हम लोग उस रिदम में आ जाएंगे और हमारे पास अब क्या है, यदि मान लीजिए सेक्शन ए पहले स्टार्ट किया और हमें first question, second question, third question, सारे क्वेश्चन आ रहे हैं और हम लोग वहां पे रिक्वायर्ड मटेरियल से ज्यादा मटेरियल लिखना स्टार्ट कर देते हैं, तो हमारा टाइम किल हो जाता है। और लास्ट में हम लोग बड़े क्वेश्चंस को छोटा छोटा कर देते हैं, तो क्या हो रहा है कि हमने दस क्वेश्चन का क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन अटेंड भी कर लिया, लेकिन मार्क्स अच्छे नहीं मिले। तो हमें करना क्या है कि सेक्शन बी को पहले कर लो, उसमें क्योंकि जाते ही अपने में एनर्जी रहती है, बूस्ट रहती है एकदम तगड़े वाला एनर्जी, तो पहले सेक्शन बी को बनाओ, दस नंबर के बड़े बड़े लिख, लिख पा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी आधा घंटा पौन घंटा हो जाएगा तब आपकी एनर्जी थोड़ी डाउन होने लग जाएगी, तब आप सेक्शन ए को उठाइए और फिर आप करने लगिए। वहां पे यदि आप छोटे क्वेश्चन भी फ्रेम, आंसर फ्रेम कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हर क्वेश्चन को हमें उसके मार्क्स के अकॉर्डिंग करना है। चलिए आगे बात करें कुछ चीजों की। अगली चीज क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट।
Read each question, for each question you have to two to three minutes, यानी हमारे पास यदि 90 मिनट्स हैं, 30 क्वेश्चंस हैं, यदि मैं इसको डिवाइड करूं तो 3 मिनट्स, यानी यदि छोटा क्वेश्चन है तो हमें 2 मिनट में करना पड़ेगा, बड़ा क्वेश्चन है तो 3 से 3.5 मिनट का समय लग सकता है। तो मैं इसको 2 से 3 मिनट का टाइम मानता हूं कि हमें हर क्वेश्चन के लिए 2 टू 3 मिनट्स का ही टाइम है। तो करना क्या है, read within 15 to 20 seconds. अब आप बोलेंगे सर रीड तो हम लोग पहले वाले जो 15 मिनट्स मिलेंगे तभी कर लेंगे। हाँ तभी कर लोगे, लेकिन ये 15 टू 20 मिनट्स क्या है कि हर आपको आ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आंसर के नंबर मिल रहे हैं, आपको क्वेश्चन के आंसर के अकॉर्डिंग नंबर मिलते हैं। बहुत सारी बार हम लोग while reading the question units को गड़बड़ कर देते हैं। हम लोग माने टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है और लास्ट में पूछा जाए बताओ how many days to take half work, हमारे दिमाग में तो हाफ वर्क नहीं पूछेगा तो फुल वर्क ही पूछेगा, दोबारा से हमें वो चीज गलती कर देते हैं। कई बार छोटे छोटी चीजें मिस कर देते हैं, यूनिट्स को मिस कर देते हैं। आ, हम लोग आ, किसी नंबर को आ, गलत ढंग से पढ़ लेते हैं, और हम लोग किसी भी ज्योमेट्री में कोई स्ट्रक्चर का नाम, जनरली ट्रायंगल का नाम एबीसी दिखता है, हो सकता है पेपर में एबीडी दे दें, तो आपको वो चीजें, छोटी छोटी चीजें, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान रखना है कि पेपर के क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है। पढ़ने के बाद हमें क्या है, ये एक डिसीजन लेना है कि भाई हमें हर क्वेश्चन आए ऐसा जरूरी नहीं है। तो हमें क्या करना है, ये सोचना है कि कौन सा क्वेश्चन हमें करना है और कौन सा क्वेश्चन हमें नहीं करना। बहुत जरूरी है क्योंकि 30 क्वेश्चन है, नंबर ऑफ बच्चे जिनको बहुत अच्छा इनकी प्रिपरेशन है वो पेपर को कर रहे हैं और मान लीजिए पहला कर लिया, दूसरा कर लिया, तीसरा कर लिया, उनको फोर्थ क्वेश्चन नहीं आ रहा। अब वो उस क्वेश्चन में फंस के रह जाते हैं, उस क्वेश्चन को ट्राई करते हैं, कैलकुलेशन गलत हो रही है, ओवर राइटिंग कर रहे हैं, फिर दोबारा से बना रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट टाइम किल हो रहा है। नंबर टू, आपके ब्रेन के अंदर एक स्ट्रेस जा रहा है, आपको लग रहा है ये क्वेश्चन मैंने पढ़ा मुझे क्यों नहीं हो रहा, भाई कोई टेंशन नहीं, पहले क्वेश्चन को देखिए प्रॉपर आ रहा है तो करिए, वरना उसको लीव कर दीजिए। एक बार के लिए जो आपका क्वेश्चन पेपर है उसमें एक सर्कल बना दीजिए, क्वेश्चन नंबर इतना मुझे नहीं आता, ये नहीं आता, ये नहीं आता। अब मान लीजिए आपने यदि पेपर को ऐसे क्वेश्चन को फटाफट छोड़ते रहे और जो आपको बढ़िया ढंग से अटेंड करते रहे और आपने टारगेट किया कि मुझे 90 मिनट्स के पेपर में से आ, पहले वाले 60 टू 70 मिनट्स में पूरा पेपर बनाना है और जो मुझे 2 4 5 क्वेश्चन नहीं आएंगे उनको मैं देखूंगा, छोड़ूंगा। अब यदि आपने 5 7 क्वेश्चन छोड़ भी दे रखे हैं, मान लीजिए 7 क्वेश्चन छोड़ रखे हैं, तो 23 क्वेश्चंस यदि आप 60 मिनट में या 70 मिनट्स में कर रहे हैं तो फिर आपके ब्रेन के अंदर इतना स्ट्रेस नहीं रहेगा, क्योंकि 70 मिनट्स के बाद 60 टू 65 मिनट्स के बाद आपके दिमाग में रहेगा कि चलिए यार मैंने 75% तक पेपर को कर लिया है, अब मुझे ओनली 20 टू 30% पेपर को करना है, अब मैं रिलैक्स होकर कर सकता हूं, आराम से कर सकता हूं, एकदम इजी इजी गोइंग कर सकते हो। तो जरूरी है कि क्वेश्चन पेपर को करने से भी इंपॉर्टेंट है कि कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, ये डिसीजन लेना मैथ्स के पेपर में तो बहुत जरूरी है, क्योंकि टाइम ही नहीं होता। जीके और इंग्लिश फिर भी चलो सफिशिएंट टाइम होता है वहां पे, फिर भी आप अपने चीजों को थोड़ा टाइम तो चलता है, लेकिन मैथ्स में यदि आप किसी क्वेश्चन पे टाइम लगा रहे हैं तो इसका मतलब फिर आपके बाकी क्वेश्चन रह जाएंगे। तो जरूरी क्या है कि क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना और उसके बाद ये डिसीजन लेना कि कौन सा क्वेश्चन हमें करना है और कौन सा छोड़ना है। जो छोड़ना है उसको within ten to fifteen second, max to max twenty second में छोड़िए and moving on the next question, that's much important. अब अगली बात क्या आती है, if you don't know the answer of the question then at least you should write the given. Maths के अंदर तो ये स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैथ्स में क्या होता है कि यदि ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, यदि अलजेब्रा का क्वेश्चन कोई है, या आ, कोई percentage profit loss time and work का क्वेश्चन है, तो वहां पे बहुत सारा मटेरियल जो होता है वो क्वेश्चन में गिवन होता है। यदि टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, ज्योमेट्री क्वेश्चन है, यदि आपने गिवन लिख दिया, आपको कुछ भी नहीं आता, जो जो चीजें दे रखी वो लिख दी, हो सकता है आपको एक मार्क्स, डेढ़ मार्क्स, टू मार्क्स मिल जाए। तो आपको एटलीस्ट जो क्वेश्चन नहीं आता उसको पूरे ढंग से रीड आउट करना है, उसके अंदर से एक्सट्रैक्ट निकालना है। जो आपको नहीं आता है क्वेश्चन बिल्कुल भी, कम से कम उसमें जो गिवन लिखिए, छोटा मोटा कोई फॉर्मूला लिखिए वहां पे, किसी क्वेश्चन को खाली मत छोड़िए। उससे क्या होगा कि कुछ नंबर आप गेन कर सकते हैं। यदि आपने पांच क्वेश्चन ऐसे करके बनाया, हर क्वेश्चन आपको दो दो नंबर मिलते हैं, तो टेन क्वेश्चन टेन मार्क्स हो गए, वन वन मिले तो फाइव मार्क्स हो गए। और आपको बता दूं, जब मेरिट लिस्ट तैयार होती है ना, तो आधे आधे मार्क्स की, जीरो पॉइंट वन मार्क्स की भी वैल्यू होती है। तो जरूरी है कि इन चीजों को इग्नोर नहीं मारना, जो आपको नहीं आता उस क्वेश्चन को पढ़िए और प्रैक्टिस यदि आपने थोड़ी सी कर रखी है तो हंड्रेड परसेंट आप उस क्वेश्चन में गिवन क्या है जरूर लिख पाएंगे, वहां पे फॉर्मूला कौन सा फ्रेम हो सकता है वो जरूर कर पाएंगे। तो किसी क्वेश्चन को लीव नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है, ध्यान रखनी है। अब सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट स्ट्रेटजी मेरी है कि लेंथ ऑफ द आंसर, यानी हमारे पास दो तरह के सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। कई बार ऐसा होता है कि सेक्शन ई पांच मार्क्स का है, सेक्शन बी टेन मार्क्स है, और सेक्शन बी ए का जो पांच मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें फाइव में से फाइव मार्क्स गेन करने के चक्कर में उसका आंसर हम लोग इतना लेंथी लिख देते हैं कि वहां पे हमें हो सकता है उसमें टीचर पांच में से पांच मार्क्स ना दे, क्योंकि उसको लगता है कि मैंने इससे इतना पूछा नहीं, इसने इतना क्यों लिख दिया, और अपन लोग आगे के क्वेश्चन के लिए टाइम भी किल कर देते हैं। तो जरूरी है कि प्रैक्टिस के दौरान ये ध्यान रखें, अपने स्ट्रेटजी में इस चीज को डालें कि पांच मार्क्स का क्वेश्चन है तो मुझे अप्रोक्सीमेटली इतना लिखना है और टेन मार्क्स का क्वेश्चन अप्रोक्सीमेटली इतना लिखना है। हाँ, मैं अभी एक एग्जैक्ट नंबर ऑफ लाइंस या नंबर ऑफ पैराग्राफ नहीं बता सकता, नंबर ऑफ वर्ड्स नहीं बता सकता, क्योंकि एसएसटी का पेपर तो है नहीं, ये मैथ्स का पेपर है। इसमें हो सकता है कि कुछ पांच नंबर के क्वेश्चन पांच से सात लाइन में हो जाए, कई में हो सकता है दस लाइन लग जाए, कई दस मार्क्स क्वेश्चन में दस लाइन में हो जाए, हो सकता है पंद्रह बीस लाइन भी लग जाए। तो डिपेंड करता है कौन से टॉपिक की बात चल रही है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे देखेंगे। तो जरूरी क्या है कि लेंथ ऑफ द आंसर लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है।
तो ये सारी टिप्स थी हमारे इस आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूं ये जो टिप्स हैं यदि आप फॉलो करते हैं तो 100% आपके पेपर में थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। हाँ, जिन बच्चों ने अपने प्रैक्टिस करके सेल्फ की स्ट्रेटजी बना रखी है वो उसी स्ट्रेटजी को फॉलो करें, अभी उसमें नया इंट्रोड्यूस मत करें, क्योंकि अभी आप दो एक दो दिनों के अंदर उसको फ्रेम को नहीं सीख पाएंगे। तो जरूरी है अपनी प्रैक्टिस वाली स्ट्रेटजी को अप्लाई करें। यदि स्ट्रेटजी नहीं है तो इस वीडियो की स्ट्रेटजी को अप्लाई करें, बहुत हेल्प मिलेगी। और एक काम जरूर करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि उनको भी थोड़ी हेल्प मिलेगी। और ये मत सोचें कि उनके मार्क्स ज्यादा आ जाएंगे तो मेरे मार्क्स कम रह जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कितना ग्रोथ करते हैं और दूसरा कितना ग्रोथ करता है, दूसरे ग्रोथ के ऊपर ध्यान नहीं देना, हमें अपनी ग्रोथ पे फोकस करना है, दूसरों को ऑलवेज हेल्प करनी है, दैट्स मच इंपॉर्टेंट। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, खूब सारी पढ़ाई करें। Wishing you very all the best and जय हिंद।